हेलो स्टूडेंट्स स्टूडेंट्स आज का जो क्वेश्चन है वो 2020 में जेई एडवांस में आया हुआ है, आप देख पा रहे हैं। क्वाड्रेटिक इक्वेशन का ये क्वेश्चन है, क्वाड्रेटिक इक्वेशन का ये क्वेश्चन है, ठीक है। तो क्या कह रहा है कि suppose a comma b denote distinct real roots of the equation. Equation क्या देखो, एक्स स्क्वायर इक्वेशन, पहली इक्वेशन जो है आपको दे रखी है x square plus twenty x minus two zero two zero, ये आपकी फर्स्ट इक्वेशन है। और इसके रूट्स क्या दे रखे हैं, इसके जो रूट्स गिवन है हमें वो गिवन है ए कॉमा बी, ठीक है। अगर ए कॉमा बी इसके रूट्स हैं तो क्या हम ये लिख सकते हैं a plus b is equal to minus twenty, और साथ ही साथ एक लिख सकते हैं a into b is equal to minus two zero two zero. ये हमारे पास टेंथ क्लास की कुछ प्रॉपर्टीज थी सम ऑफ रूट्स और प्रोडक्ट ऑफ रूट्स की, ठीक है, वहां से मैंने ये लिखा है, ठीक है। आगे कह रहा है कि सी और D denote the distinct complex roots, उसके लिए इक्वेशन दे देगी अपने को, सेकंड इक्वेशन दे रखी है अपने को कि x square minus twenty x plus two zero two zero, इसके रूट्स अपने को दे रखे हैं क्वेश्चन के अंदर सी और डी, इसके रूट्स सी और डी दे रखे हैं। तो यहां से भी वही सेम सम ऑफ रूट्स का फॉर्मूला लगाऊंगा तो मेरे पास बन जाएगा सी प्लस डी की वैल्यू ट्वेंटी, ठीक है, और सी इंटू डी की वैल्यू बन जाएगी मेरे पास आपका टू जीरो टू जीरो। अगर किसी को ये बातें समझ नहीं आई कि ये कहाँ से आए हैं मेरे पास, ये दोनों चीज़ें कहाँ से आई, तो आपको बता दूं कि हमारे पास क्वाड्रेटिक इक्वेशन होती है a x square plus b x plus c equal to zero. तो बेटा इसके अंदर सम ऑफ रूट्स का फॉर्मूला होता है alpha plus beta equal minus b upon a, ये आपने पढ़ा होगा, और अल्फा इंटू बीटा क्या होता है मेरे पास सी अपॉन ए। ये हमारे पास फॉर्मूले होते हैं टेंथ क्लास की बुक में, अगर आप देख पाओगे तो देख सकते हो, ठीक है। अब अपने को जो वैल्यू फाइंड करनी है वो ये है a c into a minus c, a d into a minus d, b c into b minus c और b d into b minus d, इन सब की वैल्यू फाइंड करनी है अपने को। तो अपने थोड़ा सा ऊपर चलते हैं। हाँ, यहाँ मैं लिख रहा हूँ कि हमें वैल्यू फाइंड क्या करनी है, मुझे फाइंड करनी है a c a minus c plus a d a minus d plus b c b minus c और बी डी मेरे को फाइंड करना है बी माइनस डी, ये मेरे को फाइंड करना है। तो मैं इसका क्या करूंगा, अंदर मल्टीप्लाई करूंगा, बस सारे ब्रैकेट्स का अंदर मल्टीप्लाई कर दो। तो मेरे पास बन गया a square c minus a c square, फिर मेरे पास बन गया a square d minus A D square, फिर मेरे पास बन गया भाइयों और बहनों B square C minus B C square, फिर आपका बन गया भगवान भला करे B square D minus B D square, ये बन गया मेरे पास, ठीक है। अब इसको सॉर्ट आउट कैसे करेंगे? इसको सॉर्ट आउट करने के काफ़ी सारे तरीके हैं। देखो अपने क्या कर देंगे, अपने देखो इसको ए स्क्वायर और इसको ए स्क्वायर, ये इन दोनों में से ए स्क्वायर कॉमन ले लेते हैं। यहाँ से क्या बनेगा, ए स्क्वायर डी प्लस का बनेगा भाई, ठीक है ना। तो यहाँ से ए स्क्वायर मैंने कॉमन लिया, अंदर बच गया सी प्लस डी, ठीक है, ये बन गया। और बी स्क्वायर कॉमन आ रहा है क्या कहीं से? यहाँ से बी स्क्वायर कॉमन आ रहा है और यहाँ से बी स्क्वायर कॉमन आ रहा है, तो बी स्क्वायर कॉमन ले लो, यहाँ से बच गया सी और यहाँ से बच गया डी, तो यहाँ भी सी प्लस डी बच रहा है। वाह भाई वाह। अब आप सी स्क्वायर देखो कहीं कॉमन आ रहा है क्या? सी स्क्वायर एक तो यहाँ से कॉमन आ रहा है और एक यहाँ से, तो भाई माइनस का सी स्क्वायर कॉमन ले लो, माइनस का सी स्क्वायर तो अंदर बच जाएगा ए प्लस बी, अंदर बच गया आपका ए प्लस बी। और डी स्क्वायर भी माइनस का ही कॉमन आ रहा है भाई, डी स्क्वायर कॉमन आ रहा है माइनस का, तो यहाँ से बच गया माइनस का प्लस का ए और प्लस का बी, ए प्लस बी। समझ पा रहे होंगे आप, उम्मीद कर रहा हूँ मैं। अब आप इन दो चीज़ों में से देखिए, सी प्लस डी आप कॉमन ले पा रहे हैं, ठीक है ना, यहाँ से सी प्लस डी हम कॉमन ले लेंगे तो अंदर क्या बचेगा, यहाँ से A square plus B square, और उधर से मैं माइनस का ए प्लस बी कॉमन लूँ तो मेरे पास बच जाएगा C square plus D square. अब आप ये देखिए A square plus B square को मैं क्या लिख पाऊंगा, सी प्लस डी तो एज it is लिख दिया मैंने, A square plus B square को मैं लिख पाऊंगा A plus B whole square minus two A B, tenth class की आइडेंटिटी से, A plus B whole square minus फॉर्मूले से। ए प्लस बी सेम लिखा मैंने, इसको सेम लिखा, और यहाँ भी मैंने वही सेम फॉर्मूला लगाया, C plus D whole square minus two C D, ठीक है। अब मेरे को ये सारी वैल्यूज पुट करनी है बेटा। सी प्लस डी की वैल्यू आप थोड़ा सा हम ऊपर चलते हैं, इनको नोट करते हैं। देखो एक तो ये मेरे पास ए प्लस बी और ए इंटू बी की वैल्यू है, एक मेरे पास ये सी प्लस डी और सी इंटू डी की वैल्यू है। ये सारी वैल्यूज, ये वाली भी और ये वाली भी मैं नीचे पुट कर रहा हूँ, ठीक है ना। तो सी डी वाली तो दोनों वैल्यूज पॉजिटिव हैं और ए बी वाली दोनों वैल्यू नेगेटिव हैं, ठीक है ना। तो सी प्लस डी की वैल्यू तो है बेटा ट्वेंटी, ए प्लस बी की वैल्यू है minus twenty square minus two into minus two zero two zero, ठीक है, माइनस माइनस ट्वेंटी, ठीक है, और सी प्लस डी की वैल्यू है जी twenty square minus two into two zero two zero positive. इसको सॉर्ट आउट करते हैं भाई, यहाँ से और यहाँ से बीस कॉमन आ रहा है ना, तो बीस कॉमन ही ले लो ना, अंदर बच गया चार सौ, ठीक है, प्लस का फोर जीरो फोर जीरो, यहाँ से फिर बच गया चार सौ ठीक है, प्लस का है ना ये, तो यहाँ से माइनस का आपका फोर ज़ीरो फोर ज़ीरो, ये लो जी, ये सल्ट गया, ये बन गया आठ सौ, आठ सौ into twenty, eight hundred into twenty बन गया आपका सिक्सटीन थाउजेंड। ऐसा कुछ ऑप्शन बन रहा है क्या? सिक्सटीन थाउजेंड कुछ ऑप्शन, अरे वाह वाह वाह, मज़ा आ गया, सिक्सटीन थाउजेंड, बहुत ही बढ़िया। उम्मीद करता हूँ आपको ये क्वेश्चन समझ में आया होगा, ठीक है। और जेई एडवांस का ये क्वेश्चन है, आगे भी आपके आपके लिए ऐसे क्वेश्चन मैं लाता रहूँगा, ठीक है। देखते रहिए SINGH CLASSES HMH। धन्यवाद।